अच्छा जी, <clears throat> तो लास्ट सेशन के रिलेटेड जो है अगर आप में से किसी का क्वेश्चन है तो आप लोग काइंडली पूछें, अदरवाइज हम जो है वो प्रोसीड करते हैं नेक्स्ट। किसी का कोई है क्वेश्चन? अच्छा, अ, आज का जो सेशन है वो है भी काफ़ी इम्पोर्टेंट और अनफॉर्चुनेटली मेरी तबीयत भी ठीक नहीं है, तो मैं देखूंगा जहाँ तक जो है वो गले ने साथ दिया और तबीयत ने साथ दिया तो वो करेंगे, अदरवाइज़ जहाँ पे जो है वो मुझे लगा तो हम उसको वहाँ पे पॉज करेंगे और नेक्स्ट जो है उसको कंटिन्यू करेंगे। <clears throat> आज का जो है वो सेशन एक तो ऑडिट के ऊपर है, <clears throat> इसमें बल्क फाइल जो है, Bulk File Management. अच्छा, इसमें जो है अब जब ऑडिट की बात आती है तो जिस तरह हमने listing optimization में जो है वो बात की, इस तरह ppc optimization कि उसमें जो न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकली एनालिसिस हम लोग कर रहे होते हैं, ठीक है, न्यूमेरिकल या मैथमेटिकल कैलकुलेशंस जो हैं, ठीक है। आल्दो अब ऑडिट में दो चीज़ें होती हैं, हमेशा याद रखिएगा, एक होता है क्वालिटेटिव एनालिसिस, एक होता है क्वांटिटेटिव एनालिसिस, ठीक है। आल्दो कि हमारा जो ज़्यादा फोकस होता है वो क्वांटिटेटिव एनालिसिस के ऊपर होता है कि हम देख रहे होते हैं कि हम कहाँ पे एक्सपेंसिव जा रहे हैं, कहाँ पे प्रॉफिटेबल जा रहे हैं, कहाँ पे ब्लीडर्स मौजूद हैं, ठीक है। तो ज़्यादा हमारी अप्रोच जो होती है वो क्वांटिटेटिव होती है, but quantitative analysis is incomplete without qualitative analysis. अब क्वालिटेटिव एनालिसिस क्या होता है कि जिसमें आपके पास कुछ facts and figures numerical form में तो नहीं होती, लेकिन कुछ जो है वो इंटरप्रिटेशंस होती हैं या कुछ स्टेटमेंट्स ऐसी होती हैं कि जिस बेस पे आप जो है वो क्वांटिटेटिव या न्यूमेरिकल डिसीजन ले रहे होते हैं। मिसाल के तौर पे कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं, जैसा कि आपने प्राइस चेंज की, ये प्राइस का चेंज होना एक फैक्टर है, ठीक है, इसकी वजह से काफ़ी चीज़ें अफेक्ट होती हैं, सेल्स अफेक्ट होती हैं, रैंकिंग इफेक्ट होती हैं, प्रॉफिट्स अफेक्ट होते हैं, तो एक कॉज के डिफरेंट इफेक्ट्स होते हैं, ठीक है। तो प्राइस का चेंज होना एक फैक्टर है, आपकी प्राइस का चेंज होना, फिर कंपेटिटर्स की प्राइस का चेंज होना एक और फैक्टर है, कंपेटिटर्स का कोई डील लगा लेना एक और फैक्टर है, किसी मार्केट में न्यू कंपेटिटर का आ जाना एक जो है एक फैक्टर है, और कुछ पास्ट दिनों में कुछ सर्टन जो है वो डील वाले दिन, जैसे कि ब्लैक फ्राइडे हो गया, साइबर मंडे हो गया, चाइनीज़ न्यू ईयर हो गया, फर्स्ट न्यू ईयर हो गया, क्रिसमस हो गया, तो इन जैसे हॉलीडेज हो गई, तो ये एक चीज़ें हैं, ये फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से जो है हमारे ओवरऑल जो स्टैट्स हैं या जो हमारा डाटा है वो भी अफेक्ट होता है। तो एक जो अच्छा ppc मैनेजर होता है वो कभी भी बिड को ऊपर नीचे करने से पहले या प्लेसमेंट को ऊपर नीचे करने से पहले या बिडिंग स्ट्रेटजी कुछ भी चेंज करने से पहले वो क्वालिटेटिवली और क्वांटिटेटिवली दोनों लिहाज से देखता है कि यहाँ पे अगर मैंने इस लास्ट फिफ्टीन डेज़ में ट्वेंटी डेज़ में सर्च टर्म पर अच्छी परफॉर्म की है तो उसकी क्या वजह है। हो सकता है आपने जो है वो प्राइम एक्सक्लूसिव डिस्काउंट लगाया हो, ठीक है, तो उसकी वजह से आपकी जो है वो कन्वर्जन फिफ्टी परसेंट पे हो, ठीक है। तो अब आप फिफ्टी परसेंट पे समझ लें कि जी मेरी तो कन्वर्जन फिफ्टी परसेंट है, उस बेस पे आप बिड्स ऑप्टिमाइज़ करें और आप अपनी बिड्स को हाई कर दें, और अगले हफ्ते आपको पता चले कि आपका जैसे ही पीडी ख़त्म हुआ है तो आपकी जो प्रोडक्ट की कन्वर्जन थी वो अपनी औकात में आ गई है, ठीक है, तो वो अचानक ही आपका अकाउंट प्रॉफिट से एक्सपेंसिव में चला गया, ठीक है। तो ये ये आल्दो कि जब हम डेटा एनालिसिस कर रहे होते हैं तो उसमें तो ये चीज़ें नहीं होती, लेकिन बैक एंड के आपको अपनी निश का पता होना चाहिए, ठीक है। तो ऑडिट जब अभी हम बल्क फाइल को देखेंगे, ठीक है, अगर ये आज हो जाता है तो ठीक है, अगर नेक्स्ट सेशन तक होता है तो इट्स ओके। फिर उसके बाद सर्च टर्म रिपोर्ट ऑडिट, ठीक है, उसको भी देखेंगे। तो फिर हम ये भी देखेंगे कि बेसिकली जो रिसर्च कैंपेन्स जब हमने स्टार्ट में बात की थी तो वहाँ से सर्च टर्म्स को कैसे माइग्रेट करते हैं, उसकी प्रॉपर अपनी एस ओ पीज़ होती हैं, ठीक है, तो एंड पे उसको भी बात करेंगे। तो आ, ये जो है ये जो है ऑडिट से पहले ये चीज़ें आपके माइंड में होना लाजमी है कि आपने हर लिहाज से चीज़ों को देखना होता है। अच्छा, आप में से कोई मुझे बताएगा कि कीवर्ड और सर्च टर्म में क्या फ़र्क होता है? कोई मुझे बताएगा कीवर्ड और सर्च टर्म में क्या फ़र्क होता है? मतलब मैंने अभी कहा कि हम बल्क फाइल से भी जो है, या बल्क फाइल में से आप आप में से किसी ने बल्क फाइल कोई यूज़ करता है डेटा एनालिसिस के दौरान, या आप लोग अगर अभी किसी क्लाइंट के अकाउंट पे काम कर रहे हैं तो आप चेंजेस कैसे कर रहे होते हैं? फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक अकाउंट है, <clears throat> ठीक है, इसमें इस वक्त जो है वो नज़र तो ये आ रहा है कि दो तीन प्रोडक्ट्स हैं, तो अभी तो खैर ये तो कैंपेन्स कुछ भी नहीं है। जिन अकाउंट्स पे हम जो है एक्टिवली काम कर रहे होते हैं तो वहाँ पे एक प्रोडक्ट भी हो तो वहाँ पे भी हमारी पच्चीस तीस कैंपेन्स चल रही होती हैं डिफरेंट, ठीक है। तो इसमें आमतौर पे आप मुझे बताएं कि आप चेंजेस कैसे करते हैं। फॉर एग्जांपल आपने बिड्स चेंज करनी है या वो प्लेसमेंट्स वगैरह, तो आप कैसे चेंज करते हैं? कोई आप में से मुझे बताएगा?
अच्छा, लाजमी आपका जो है वो आंसर करेक्ट ही हो, मतलब जो भी आपके माइंड में आ रहा है आप बता दें।
जी रमीज भाई, किया नहीं है, कहाँ किया नहीं है ऐसे, लेकिन मुझे कुछ आइडिया है ऐसे कैसे होता है बल्क में कि जैसे हम टेम्पलेट होता है, टेम्पलेट फाइल अपलोड करते हैं, उसमें जो जो वैल्यू चेंज करनी होती है वो अकॉर्डिंग टू कॉलम्स होते हैं, कौन कौन से कॉलम्स वैल्यू चेंज होगी, तो उसको हम उसमें वैल्यू डाल देंगे, उसको अपलोड कर देंगे सिस्टम में।
हम्म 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 हम्म, ठीक है, इसको जी ये bulk file point of view से हो गया। अच्छा, मुआविया कह रहे हैं कि I did via bulk file, okay great, ठीक है मुआविया, मतलब आप ऑलरेडी बल्क फाइल से वो कर रहे हैं तो आपको जो है वो अभी सेशन में ही बाकियों से ज़्यादा समझ आ जाएगी, तो बाकी जब रिपीट में देखेंगे तो उनको भी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। अच्छा, इसमें पहली बात तो ये है कि जब अब ऑडिट की बात आई तो अच्छा पहले मुझे आप, आप में से कोई ये बताए कीवर्ड और सर्च टर्म में क्या फ़र्क होता है, काइंडली कोई मुझे बताए। मैं ऑलरेडी इसको जो है वो बता चुका हूँ पिछले सेशंस में काफ़ी। आप में से कोई बताएगा कि सर्च टर्म और कीवर्ड में क्या फ़र्क होता है?
सर सर आवाज़ आ रही है मेरी?
जी जी।
सर कीवर्ड ये होता है, एक प्रोडक्ट का कीवर्ड होता है और सर्च टर्म होता है जो कस्टमर सर्च कर रहा होता है।
हम्म, एक जो कीवर्ड होता है वो क्या सर्च टर्म भी होता है?
आ, सर अब ये क्वेश्चन <laughs> थोड़ा कंफ्यूज हो।
जी सर होता है, दोनों सेम सेम टर्म ही है, क्योंकि जब आप सर्च करते हैं, आपने सपोज एक नाम सर्च कुछ करना है स्पेसिफिक, तो वो कीवर्ड ही होगा एक्चुअली, वो पूरा जो हम सर्च करते हैं कुछ, तो वो दोनों सेम ही आई थिंक टर्म में यूज होगा, सर्च टर्म में और द जो कीवर्ड्स है।
हम्म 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 हम्म, हम्म, ऐसे ही है।
तो कीवर्ड, कीवर्ड जो होता है वो एग्जैक्ट मतलब, अ, जो हो, अ, मतलब फ्रेज होती है या वर्ड होता है।
हम्म
तो हम लोग यानी अपने जिस तरह हीलियम वगैरह से निकालते हैं वो कीवर्ड्स होते हैं। बाकी सर्च टर्म जो है इट कैन कंटेन कीवर्ड्स जो यूजर टाइप कर रहा होता है रैंडमली, ठीक है, लेकिन, अ, इस तरह से।
हम्म करेक्ट, ठीक है। अच्छा, इसमें बेसिकली जो है वो जो हमें कैसे पता चला कि जो सिलिकॉन स्ट्रेच लिड है इस ये एक कीवर्ड है, इसका सर्च वॉल्यूम इतना है, क्योंकि हमने डिफरेंट टूल्स से जो है वो मदद ली। अब हीलियम साहब ने हमें बता दिया कि लेट्स सपोज इसका जो है वो पाँच हज़ार सर्च वॉल्यूम है, ठीक है। तो अब obviously it's not hundred percent accurate estimation होगी, ठीक है। तो एक तो यह है कि कीवर्ड जो है वो हम टूल्स की मदद से ले रहे होते हैं और उसमें जो हमारा सर्च वॉल्यूम और सारे स्टेट्स वो एस्टिमेटेड होते हैं। लेकिन जो कस्टमर सर्च टर्म है ना, ये प्योर आपके पास अमेज़न का डेटा होता है और कस्टमर सर्च टर्म का जो डाटा होता है it is more authentic and accurate as compare to Helium का जो कीवर्ड का डाटा है, ठीक है। अब कस्टमर सर्च टर्म जो कि आप अगर ब्रांड एनालिटिक्स में जाएँ तो वहाँ पे भी जो है आपको मिलेगी ना, वहाँ पे कीवर्ड नहीं मिलेगा, वहाँ पे सर्च टर्म मिलेगी। इट मीन्स कि वो जो एग्जैक्ट वो जो सर्च टर्म है ना, for example silicon stretch lids, अब उसमें एस आ रहा है, ठीक है, वो प्लूरल है, तो वो जो सर्च टर्म है वो अब अब इसमें आप ये भी कह सकते हैं कि सिलिकॉन स्ट्रेच लिड एक कीवर्ड है तो उसका plural singular different search terms हैं, ठीक है। तो अब वो अमेज़न आपको बताएगा कि इस सर्च टर्म के ऊपर जो टॉप के थ्री सेलर्स हैं उनका सीटीआर क्या है, कन्वर्जन रेट क्या है, तो वो अमेज़न का डाटा है वो ज़्यादा एक्यूरेट है। इसलिए जो जब हमने रैंकिंग की बात की थी ना उस वक्त हमारे पास कीवर्ड्स थे, ठीक है। अभी मैं आ रहा हूँ थोड़ा सा स्केलिंग वाली साइड पे, ठीक है, कि हम क्योंकि लास्ट लेक्चर में हमने रैंकिंग के ऊपर बात की थी, अभी मैं थोड़ा सा स्केलिंग पे टच करके फिर हम बल्क फाइल के ऊपर आ जाएंगे। अच्छा, तो यहाँ पे जो है ppc के अंदर हमारे पास जब हम जो हमारी रिसर्च कैंपेन्स होती हैं उनका ऑब्जेक्टिव ही यही होता है कि वो हमें सर्च टर्म्स डिस्कवर करके दें। कीवर्ड्स हम उनको देते हैं कि for example silicone stretch lid एक कीवर्ड है जिसमें let's suppose exact में हमने चलाया तो हमें बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मिली, तो अब हम उनको डिफरेंट रिसर्च कैंपेन जैसे कि फ्रेज ब्रॉड में चलाएंगे, तो अब हम कहेंगे कि इसकी जो डिफरेंट फ्रेजेस हैं या डिफरेंट सर्च टर्म्स हैं वो टारगेट हों और हमारे पास उनका भी डाटा आए। तो वो जो ppc का डाटा होगा ना जिस पे एक सर्टन सर्च टर्म के ऊपर इंप्रेशन आ रहे होंगे, क्लिक्स आ रही होंगी, that is more accurate as compare to कि हीलियम हमें जो हो सकता है एक हीलियम का है कि एक सर्च टर्म का सर्च वॉल्यूम जो है वो पचास है, लेकिन आपको उसको डेली का एक दो ऑर्डर आने लग जाए, ठीक है। तो वो बेसिकली कस्टमर सिस्टम का कमाल होता है कि जो आ, वो सिस्टम्स या वो फ्रेजेस जो हमारी बेसिकली उसमें नहीं होती तो वो रिसर्च कैंपेन्स जो हैं वो हमारे पास डिस्कवर करके ले आ रही होती हैं। अच्छा, अब स्केलिंग में क्या होता है? अब स्केलिंग का जो टाइम पीरियड है ये स्टार्ट होता है जब आप अपने टारगेट्स के अगेंस्ट रैंक हो जाते हैं। अब इसमें जो है जब आपको याद होगा कि लास्ट टाइम हमने जो है रैंकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बात की थी, तो अब जो भी कीवर्ड आपने टेस्ट किए फिर उनको रैंक किया, अब उसको वन मंथ भी लग सकता है, two two and half month भी लग सकते हैं, depending upon competition, depending upon आपने उसको बजट कितना दिया उसके लिहाज से। तो लेकिन आपका गोल होता है कि ओवर दी, आप कर लिए अपने आप को अनम्यूट कर लें। बाकी जो हमारा गोल यही होता है ना कि स्टार्ट में हमारे ppc ऑर्डर जो है वो अस्सी नब्बे परसेंट होते हैं, फिर हम उसको फिफ्टी परसेंट पे ले आते हैं, फिर उसको हम बिलो फिफ्टी परसेंट ले आते हैं, ठीक है। तो जब ppc ऑर्डर डिक्रीज हो रहे होते हैं तो ऑर्गेनिक ऑर्डर इंक्रीज हो रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि हमने रैंकिंग का ऑब्जेक्टिव अचीव कर लिया होता है। तो हो सकता है आपकी एकॉस जो है जब आप रैंक हो जाएं या रैंक हो रहे हो तो आपकी एकॉस जो है वो पचास परसेंट हो, साठ परसेंट हो, चालीस परसेंट हो, डिपेंडिंग अपॉन फैक्टर्स, लेकिन आपकी जो जब आप रैंक हो जाते हैं तो फिर जो प्रॉफिटेबिलिटी का जो पैरामीटर है ना वो है टेकॉज, कि आपकी टेकॉज क्या है, ठीक है। तो आपने रैंकिंग के बाद ये मेक श्योर करना होता है कि आपकी टेकॉज ब्रेक इवन से नीचे आ चुकी है। न सिर्फ ये है कि नीचे आ चुकी है बल्कि ओवरऑल आपका अकाउंट जो है वो प्रॉफिट में आ चुका है। फॉर एग्जांपल आपका जो है, आप में से कोई बोल रहा है, किसी का क्वेश्चन तो नहीं है, या मेरे साथ जो है वॉइस लैग तो नहीं कर रही? आप में से कोई चैट में बता दे काइंडली।
सर ओके ओके है सर।
अच्छा, तो ठीक है, तो वहाँ पे ये होता है कि आपने टेकॉज को देखना होता है। अब ये टेकॉज वगैरह इनकी डेफिनेशंस ऑलरेडी के पी आईज में हम देख चुके हैं और बाद में ऑडिट के दौरान भी हम चीज़ें देखते रहेंगे। तो आप लेट्स सपोज आप प्रोडक्ट में काम कर रहे हैं जिसका प्रॉफिट मार्जिन जो है वो तीस परसेंट है, तो एकाज भले आपकी पचास साठ चालीस परसेंट है रैंक होने के बाद, लेकिन आपने देखना है कि आपकी टेकॉज क्या है, ठीक है। टेकॉज आपकी जो है वो अगर बिलो ट्वेंटी है तो इट मीन्स ठीक है, अब आप जो है ऑर्गेनिक ऑर्डर्स आपके इंक्रीज हो चुके हैं, तो न्यूमेरिकली आपका जो अकाउंट है वो अगर फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट टेकॉज है तो it means numerically fifteen to ten percent आपका अकाउंट प्रॉफिट में आ चुका है, ठीक है। तो हो सकता है वो जो फिफ्टीन टू टेन परसेंट बनता हो वो बेसिकली जो है वो हो सकता है दो हज़ार डॉलर बनता हो, लेकिन लाजमी नहीं है वो आपका ट्रू प्रॉफिट हो, क्योंकि अगर आप लेट्स सपोज अगर आपने कोई वीए रखा हुआ है, लेट्स सपोज तीन सौ डॉलर उसको दे रहे हैं, ठीक है, हीलियम बाई किया हुआ है तो कुछ सौ डॉलर उसको जा रहा है, ठीक है, और इसके अलावा आपको रिटर्न रिफंड आ रहे हैं, तो वो सारी प्रॉफिट एंड एक्चुअल जो प्रॉफिट है वो प्रॉफिट एंड लॉस की रिपोर्ट्स कैलकुलेट करने के बाद जो आपको आता है ना एक्चुअल प्रॉफिट तो वो होता है। लेकिन यहाँ पे हम अपनी एनालिसिस को या कैलकुलेशंस को सिंप्लीफाई रखने के लिए हम जो बेंचमार्क बना लेते हैं वो एकॉज और टेकॉज का रख लेते हैं। तो प्रॉफिटेबिलिटी के लिए हम टेकॉज को देख रहे हैं कि अगर प्रॉफिट मार्जिन तीस परसेंट है तो टेकॉज जो है हमारी कोशिश हो कि रैंक होने के बाद पंद्रह से बीस परसेंट आ जाए। अच्छा, अब पंद्रह से बीस परसेंट आ गई तो इसमें आपको एक आइडिया हो जाता है कि okay now we are almost ranked on certain targets. अब होता क्या है कि अब आपने वहीं पे रुकना नहीं होता, ठीक है। ऑफ कोर्स न्यू कंपेटिटर्स आ रहे होते हैं और जो ऑलरेडी कंपेटिटर्स होते हैं वो मार्केट शेयर अच्छा लेके जा रहे होते हैं, तो वो आपको जो है वो क्रॉस कर जाते हैं। तो आपने अपने अकाउंट्स को या अपनी प्रोडक्ट्स को, अपनी ppc को स्केल करना होता है, ठीक है। अब स्केल जो है आ, इसमें एक तो ये है कि हम अपने जो वो टारगेट्स जिनको हमने इस वजह से छोड़ दिया होता है कि वो थोड़े से ब्रॉड कीवर्ड्स होते हैं या फिर उसमें रेलिवेंसी इतनी हाई नहीं होती जितना कि बाकी के, या वो किसी भी वजह से उस वक्त कन्वर्ट नहीं हो रहे थे, but they are relevant maybe due to social proof like that, तो लेकिन they have a good traffic, ठीक है, उनका सर्च वॉल्यूम अच्छा है। तो अब यह है कि अब हम उनको सर्टन बजट दे के उन कीवर्ड्स को भी चलाते हैं कि ओके अब यह है कि अब हम आ, इन कीवर्ड से एक्स्ट्रा सेल्स जो है वो जनरेट की। तो इसमें जो है हमारे ब्रॉड कीवर्ड्स आ जाते हैं, ठीक है, आ, और exploring new ad and match types, ठीक है। अब रैंकिंग में तो हम मोस्टली जो है वो स्पॉन्सर प्रोडक्ट में स्पॉन्सर ब्रांड्स के साथ वो कर रहे होते हैं। तो मैंने तो जब आपको कैंपेन्स क्रिएशन में बताया था तो हमने स्पॉन्सर ब्रांड, डिस्प्ले, प्रोडक्ट हर चीज़ डिटेल में देखी, तो there is a lot to test, ठीक है। तो स्टार्ट में तो आप अपने लिमिटेड बजट और उसकी वजह से जो है वो मोस्टली आपका स्पेंड स्पॉन्सर प्रोडक्ट या ब्रांड पे हो जाता है। तो फिर ये है कि अब आप अपने जो बेस्ट कन्वर्टिंग टारगेट्स होते हैं उनको स्पॉन्सर डिस्प्ले में भी चलाते हैं, स्पॉन्सर ब्रांड्स में। अब स्पॉन्सर डिस्प्ले आपको ऑलरेडी पता है कि उसमें जो डिफरेंट टारगेटिंग की हम बात कर चुके हैं, तो वहाँ पे आप टेस्ट करते हैं। तो इस तरह आप हॉरिजॉन्टली जो है अपनी सेल्स को इंक्रीज करते हैं वाइल बीइंग प्रॉफिटेबल, ठीक है। So scaling is about expanding sales while being profitable, it's not about putting money from pocket, ठीक है। तो अब over the period of time जो है वो आप ऑफ कोर्स जब फाइन ट्यूनिंग हो रही होती है तो आपकी टेकॉज बेहतर होती जा रही होती है, इट मीन्स प्रॉफिट बढ़ता जा रहा होता है। तो आप जो है आपके पास जो है वो बेसिकली आप अलाउ होता है कि अब आप थोड़े से एक्स्ट्रा जो है वो उसमें वो कर सकें। अब इसमें होता ये है कि <clears throat> ये वैसे सर्च टर्म जो है वो यहाँ पे मैं अभी आपकी उसके लिए लिख देता हूँ, लेकिन जब हम सर्च टर्म ऑडिट करेंगे और बाद में तो उस वक्त मैं आपको बताऊंगा। एक तो ब्रॉड कीवर्ड्स हो गए और दूसरा आपकी जो है माइग्रेशन फ्रॉम रिसर्च कैंपेन्स, ठीक है। जो हमने रिसर्च कैंपेन्स जो है जिनके ऊपर हमने पैसा लगाया होता है तो वो वहाँ से जो सर्च टर्म्स जो है डिस्कवर होती है उनको हम माइग्रेट करके आ रहे होते हैं। तो होता यह है कि हमारी सेल्स एक्सपेंड कर रही होती है और वाइल मेंटेनिंग द कॉस्ट, ठीक है। अगर आप, आप आ, कोई मुझे बता सकते हैं कि what is a true definition of optimization? For example PPC optimization का मतलब क्या है? अगर मैं आपसे ये पूछूं कि what is what is mean by PPC optimization, तो कोई मुझे सिंगल लाइन में बता सकते हैं?
ppc optimize
optimisation sir ये होगी कि सपोज हमने कोई आइटम अपनी एग्जैक्ट नाम पे सर्च करें तो वो इस तरह मतलब सर्च हो सर्च हो इंजन में कि हमारे फर्स्ट पेज पे भी रैंक हो रही हो और जो सर्चिंग में आए तो वो एग्जैक्ट कीवर्ड के ऊपर वो सर्च हो जाए हमारी आइटम।
इसको अगर आप जो है वो रैंकिंग पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं तो ठीक है, ये कुछ हद तक ये ठीक ही है, लेकिन बिजनेस के अंदर या वैसे भी इकोनॉमिक्स के अंदर जब ऑप्टिमाइजेशन का वर्ड यूज होता है ना, इट मींस कि you want to increase profit while decreasing, you want to increase sales while decreasing spend. ठीक है, जब आपका जो है वो, जब आपका सेल सेल का ग्राफ ऊपर जा रहा हो और स्पेंड का ग्राफ नीचे जा रहा हो, दैट इज बेसिकली ऑप्टिमाइजेशन। और ऑप्टिमम पॉइंट वो होता है कि जहाँ पे मज़ीद जो है उसको अगर आप स्पेंड को कम करें तो सेल्स कम हो, या जहाँ पे आप स्पेंड को ज़्यादा करें तो सेल्स ज़्यादा ना हो, तो उसमें एक ऑप्टिमम पॉइंट होता है। तो ये इकोनॉमिक्स की टर्म में ऑप्टिमाइजेशन होती है। तो ppc में भी सेम चीज़ ये है कि you have to increase sales while decreasing और मेंटेनिंग स्पेंड। ठीक है, अगर तो आपका सेल्स भी ऐसे ऊपर जा रही है, लीनियर ग्राफ जा रहा है ऊपर, और आपका स्पेंड भी ऐसे ऊपर जा रहा है, तो इट मीन्स कि वो पैसा फेंक तमाशा देख वाली बात है कि आप ज़्यादा पैसा फेंक रहे हैं तो ज़्यादा सेल्स ले रहे हैं। ठीक है, लेकिन अगर आप over the period of time पैसा या तो कम करते हैं, मतलब स्पेंड वाली लाइन आपकी वो, या फिर स्पेंड जो है ऑलमोस्ट आपका लीनियर रहता है, हॉरिजॉन्टल रहता है, और सेल्स आपकी इंक्रीज कर जाती है, तो it means you have optimized profits. ठीक है, तो ये जो है वो ppc में भी हमारा यही फोकस होता है। तो स्केलिंग में आपने ऑप्टिमाइजेशन करनी होती है। ठीक है, ये नहीं है कि जहाँ से जो एक्सपेंसिव है उन कीवर्ड्स को आप बंद कर दें, ठीक है, और जो अच्छे चल रहे हैं उनको चलने दें। होगा क्या कि जो जो एक्सपेंसिव चल रहे हैं उनको जब आप पॉज करेंगे तो आपकी सेल्स भी जो है वो ख़त्म हो जाएंगी। ठीक है, तो स्पेंड भी ख़त्म हो जाएगा, दैट इज़ नॉट ऑप्टिमाइजेशन. ठीक है, तो उस तरह तो अगर आपने एक कॉस्ट ज़ीरो लानी है तो फिर सारी कैंपेन को ही पॉज कर दें, एक कॉस्ट ज़ीरो आ जाए। ठीक है, तो ये है बहरहाल स्केलिंग में हम अपने ब्रॉड कीवर्ड्स को भी जो है वो टारगेट कर रहे होते हैं, new ad types, match types जो हमें पहले वो नहीं की होती उनको भी कर रहे होते हैं, और सर्च टर्म्स को भी कर रहे होते हैं। ठीक है, अच्छा, इसके अलावा जो है अब हम आ जाते हैं, अच्छा इसमें मैं तो जो है वो अभी भी इवन आप, आपके लकीली आपके सेशन से पहले अभी मैं एक अकाउंट का ऑडिट कर रहा था, और वो मैंने अपने टीम मेंबर को बोला है कि मुझे आप जो है एक सर्टन डेज़ की बल्क फाइल सेंड कर दें और सर्च टर्म रिपोर्ट डाउनलोड कर दें। और अभी सेशन स्टार्ट होने से दस मिनट पहले मैंने उसको जो है वो की है कि आप काइंडली अपलोड कर दें, ठीक है। तो आ, मतलब मैंने सेलर सेंट्रल लॉगिन किए बगैर मैंने चीज़ें जो है वो की हैं और मैंने उसको बोला है कि आप ये काइंडली इम्प्लीमेंट कर दें। तो ये इसका जो है वो फ़ायदा होता है बल्क फाइल का। और फॉर एग्जांपल अगर मैंने बल्क फाइल यूज़ नहीं भी करनी, अगर अगर तो आपका आपके पास एक ही अकाउंट है और आ, उसमें आपके पास सात आठ जो है वो आई मीन कैंपेन्स हैं, तो फिर मैं आपको नहीं कहूँगा कि आप जो है वो बल्क फाइल यूज़ करें। उसकी वजह है कि आप जितनी देर आपने बल्क फाइल वो करने उसमें करनी है तो वो तो आप यहीं से भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें होगा क्या कि आप खेलते रहेंगे, ठीक है, कभी इसको एक न्यू टैब में ओपन करेंगे और फिर आप कभी इसकी प्लेसमेंट का डेटा देखेंगे, कभी टारगेटिंग में जाएंगे, कभी बिडिंग स्ट्रेटजी में जाएंगे, कभी सीटीआर देखेंगे, कभी कन्वर्जन, कुछ भी चीज़ आपको वो नहीं होगा। डेटा एनालिसिस के लिए जितना आपका जो डाटा है वो सिंगल विंडो के अंदर या सिंगल स्क्रीन के अंदर एक ऑप्टिमम पॉइंट ऑफ व्यू से मौजूद होना, तो उतना आपके डिसीजंस बेहतर होते हैं, ठीक है। अगर आप इधर उधर स्क्रॉल कर रहे हैं चीज़ें तो आपका जो है वो एक तो टाइम वेस्ट होता है, दूसरा डिसीजन भी इम्पैक्ट होता है। तो अब अब अगर तो आप ppc जो है सर्विसेज प्रोवाइड करने वाले हैं तो इसका मतलब आपको एक अकाउंट तो नहीं होगा आपके पास, तो फिर आपको बल्क फाइल यूज़ करनी ही होगी जहाँ पे आपका टाइम जो है वो सेव कर रहा होता है। दूसरा यह है कि यहाँ पे आप अगर आप कैंपेन मैनेजर से करते हैं ना बिड्स वगैरह चेंज या कैलकुलेट सब कुछ, तो आप मोस्ट प्रोबेबली आप ज़्यादा मिस्टेक करेंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है, as compare to bulk file. बस बल्क फाइल को यूज़ करने के जो है वो थोड़े से अपने प्रोटोकॉल्स हैं, आप वो कर लें, थोड़ी सी एहतियात, जो एहतियात है ना वो कर लें, बाकी है कि आप बल्क फाइल से ही चीज़ें वो करें। अच्छा, तो यहाँ से जो है अगर हम स्पॉन्सर्ड एड में आए तो यहाँ पे आप देख रहे हैं बल्क ऑपरेशंस आ रहा है, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम मेजरमेंट एंड रिपोर्टिंग में आए तो यहाँ से रिपोर्ट आ रही है। तो जब हम बाद में अगले किसी सेशन में सर्च टर्म रिपोर्ट ऑडिट की बात करेंगे तो तब हम जो है वो यहाँ से सर्च टर्म्स रिपोर्ट डाउनलोड करेंगे। लेकिन अभी जो है हम बल्क फाइल मैनेजमेंट और ऑडिट वाया बल्क फाइल की बात कर रहे हैं, तो यहाँ से जो है हम इसमें बल्क फाइल को ओपन कर लेंगे। अच्छा, इसमें यह है कि अगर आप ये देखें कि हम अगर बल्क फाइल से ऑडिट कर रहे हैं तो हमें सर्च टर्म की ज़रूरत क्यों पेश आई, या जब हम सर्च टर्म से कर सकते हैं तो बल्क फाइल से हम क्यों कर रहे हैं। तो मेरा बेसिकली जो है वो तरीक़ेकार ये है कि मैं जो एग्जैक्ट की कैंपेन्स होती हैं, एग्जैक्ट मैच टाइप्स, और इसके अलावा जो एसन टारगेटिंग की कैंपेन्स होती हैं, इनको इनको इनकी मैं जो है डेटा एनालिसिस करता हूँ बल्क फाइल के थ्रू, ठीक है। आल्दो के बल्क फाइल में आप न्यू कैंपेन भी क्रिएट कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, और जो रिसर्च कैंपेन्स होती हैं, जैसे ऑटो हो गई, फ्रेज हो गई या वीडियो की ब्रॉड फ्रेज हो गई, यहाँ पे जो है हमारे पास सर्च टर्म डिस्कवर होती है, तो उनका ऑडिट जो है मैं सर्च टर्म रिपोर्ट से करता हूँ, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पे आप आ गए। अब यहाँ पे ये जो है डिफरेंट टाइम वो है, आप इसको कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। तो अब डिपेंड ये करता है कि आपने किस डेट की बल्क फाइल डाउनलोड करनी है। तो वैसे अगर आप बाई वीकली ऑडिट कर रहे हैं तो आप पिछले 10 से 14 दिन की रिपोर्ट डाउनलोड करेंगे। लेकिन अगर आपने काफ़ी अरसे बाद जो है वो चीज़ों को देख रहे हैं, या एक अकाउंट पे डेटा बहुत स्लो आता है तो you think thirty days is enough, तो आप उसमें थर्टी डेज़ की भी डिपेंड कर सकते हैं। तो जो टाइम ड्यूरेशन है it's purely depend upon objective कि आप किस डेट रेंज का डाटा देखना चाहते हैं। तो लेट्स सपोज हम यहाँ से जो है वो थर्टी डेज सेलेक्ट कर लेते हैं। अच्छा, नेक्स्ट वो आपसे पूछ रहा है कि आपने इसमें से क्या एक्सक्लूड करना है, कि जो टर्मिनेटेड कैंपेन्स हैं कि आप एक्सक्लूड कर दें, तो मैं कहता हूँ जी आप कर दें, तो वो ठीक हो गया। फिर वो ये कहते हैं कि campaign item with zero impression, कि वो कैंपेन जिन पे इम्प्रेशन नहीं आए तो क्या आप उसको करना चाहते हैं। अब ये आप पे डिपेंड करता है। अगर तो मैं चाहता हूँ कि शायद उन उन पे ऊपर बिड कम हो, अगर मैं उनको देखना चाहता हूँ तो मैं इसको अनचेक कर दूंगा। लेकिन अगर मुझे पता है कि वो आई मीन एक फालतू का डेटा है तो मैं इसको चेक भी कर सकता हूँ, ठीक है। और बाकी आप जो है ये ऑफ कोर्स जो प्लेसमेंट डेटा है उसको कभी भी अनचेक ना कीजिएगा। मैंने आपको लास्ट सेशन में बताया था कि प्लेसमेंट के बगैर जो है वो हम डिसीजन ले ही नहीं पाते। तो <clears throat> ये थर्टी डेज हो गए, तो यहाँ से आप क्रिएट स्प्रेडशीट करेंगे तो ये जो है एक दो मिनट में डाउनलोड हो जाएगी। मैं अभी सेशन में हूँ। अच्छा, तो यहाँ से जो है आपकी जो बल्क फाइल है वो डाउनलोड हो गई, तो यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लेंगे एक्सेल की फाइल।
अच्छा, ये है बल्क फाइल। इसमें जो एक टैब है वो होता है पोर्टफोलियोज़ का, ठीक है, कि जो डिफरेंट पोर्टफोलियोज़ आपके चल रहे हैं, तो यहाँ पे अगर डिलीवरिंग आ रहा है तो इसका मतलब है कि ये पोर्टफोलियो रनिंग में। तो <clears throat> यहाँ पे आपका वैसे ऐसा कोई ख़ास काम होता नहीं है अनटिल अनलेस कि आपने कोई पोर्टफोलियो में जो है वाइस चीज़ें देखनी हो। अच्छा, मोस्टली अब यहाँ पे पहले अमेज़ोन जो है स्पॉन्सर डिस्प्ले का डेटा भी देता था, लेकिन पिछले एक दो महीनों से जो है अमेज़ोन ने उसको आ, अच्छा, उसमें यह है कि अभी स्पॉन्सर डिस्प्ले का जो डाटा है वो यहाँ पे शो नहीं होता, तो स्पॉन्सर प्रोडक्ट और ब्रांड्स को हम यहाँ से देख रहे होते हैं। तो ये है बल्क फाइल, जिसमें एक यहाँ से अगर मैं आपको थोड़ा सा बल्क फाइल से इंट्रोड्यूस करा दूँ, सबसे जो पहला कॉलम होता है वो होता है रिकॉर्ड आईडी का, ठीक है। अब ये जो है वो हर कैंपेन की अपनी रिकॉर्ड आईडी होती है, <clears throat> तो आपने इसकी रिकॉर्ड आईडी को नहीं कुछ कहना, ठीक है। इस कॉलम में से आपने कोई चेंजेस नहीं करनी क्योंकि उसके अपने बैकअप रिकॉर्ड के लिए, ठीक है। अगर आप यहाँ पे कुछ करेंगे तो <clears throat> Amazon जो है वो एरर दे देगा। अच्छा, नेक्स्ट है रिकॉर्ड टाइप। रिकॉर्ड टाइप के अंदर जो है वो एक सीक्वेंस, ये आप हमेशा एक कैंपेन की ऐसे सीक्वेंस देखेंगे कि पहले जो है वो कैंपेन होगी, फिर उसकी जो तीन प्लेसमेंट होती हैं, यहाँ से अभी हम देखेंगे ये top of search, rest of search, PDP, तो फिर इसकी जो है वो पीडीपी की तीन रोज होती हैं, फिर एड ग्रुप होता है, फिर एड, और नीचे अगर कीवर्ड है तो कीवर्ड, अगर एसन है तो एसन, अगर सब कैटेगरी है तो सब कैटेगरी, व्हाट एवर जो भी आपका टारगेट है वो ये होगा। तो ये एक कैंपेन ख़त्म होगी तो नेक्स्ट कैंपेन ऐसे ही स्टार्ट हो जाएगी। देखा, कैंपेन, कैंपेन फिर प्लेसमेंट, एड ग्रुप, एड कीवर्ड। और अगर आप वैसे भी कैंपेन की एक वो देखें सीक्वेंस, तो उसमें यही होता है, कैंपेन होती है, फिर प्लेसमेंट होती है, फिर कैंपेन के अंदर एड ग्रुप होता है, एड ग्रुप के अंदर एड्स होते हैं, और एड्स के अंदर कीवर्ड या टारगेट्स होते हैं, ठीक है। तो ये अब यहाँ पे अगर चालीस कीवर्ड भी होंगे तो यहाँ पे चालीस उस कैंपेन के साथ चालीस कीवर्ड की रोज होंगी। अगर एक कीवर्ड होगा, जैसे इस कैंपेन में सिर्फ एक कीवर्ड है तो एक ही रो है कीवर्ड की, और उसके बाद जो है वो नेक्स्ट कैंपेन स्टार्ट हो जाती है। अच्छा, तो नेक्स्ट है आपका कैंपेन आईडी, तो इसको भी आपने कुछ नहीं कहना है, ये भी अमेज़न के अपने रिकॉर्ड के लिए। यहाँ पे अगर आप कोई चेंज करेंगे तो ऐप को ये एरर दे देगा कि आपने कोई मिस्टेक की है, ठीक है। अच्छा जी, तो ये है आगे कैंपेन का नाम, ठीक है, जो कि यहाँ पे नॉमेनक्लेचर में मुझे इशू लग रहा है कि नॉमेनक्लेचर अच्छा नहीं है। अच्छा, दूसरी चीज़ जो हमने नॉमेनक्लेचर के ऊपर इतनी तफसील से बात की थी ना, अगर आपका नॉमेनक्लेचर नहीं होगा ना तो you can't do do data analysis via bulk file, ठीक। अभी तो यहाँ पे हो सकता है थोड़ी सी कैंपेन्स हो, तो जब आपके पास जो है वो मल्टीपल कैंपेन्स होती है, फिर अगर, क्योंकि यहाँ से जो हम कैंपेन्स फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आप इस वक्त तीन चार प्रोडक्ट्स हैं, तो मैंने सिलिकॉन स्ट्रेच लिड्स की देखनी है, तो मैं जो है वो सिर्फ सिलिकॉन स्ट्रेच लिड्स को ही देखूंगा। तो नॉमेनक्लेचर आपका अच्छा होगा तो आप बल्क फाइल से डेटा एनालिसिस कर सकते हैं, अदरवाइज आप नहीं करेंगे, ठीक है। काशान कह रहे हैं कि वॉइस लैग कर रही है, काइंडली आप में से कोई कंफर्म करे। वैसे आज मैं काफ़ी स्लो बोल रहा हूँ क्योंकि आज मैं,
सर सर लैग कर रही है थोड़ी थोड़ी।
अच्छा कुछ मैं वैसे भी स्लो बोल रहा हूँ, मेरा आज गला ठीक नहीं है, तो बाकी कुछ मे बी इंटरनेट की भी मेहरबानी होगी। वैसे अभी तक जो है वो आ, कोई पॉइंट स्किप तो नहीं हुआ, समझ आ गई थी?
नहीं सर, उतनी क्लियर है सर, समझ आ रही है सर।
ठीक है, ठीक, ओके थैंक यू। अच्छा, तो यहाँ पे जो आपकी जो भी कैंपेन का नाम है, अब ऑफ कोर्स आपकी सारी उसमें एक ही कैंपेन चल रही है तो एक ही नाम आएगा ना, ठीक है, तो इसलिए आपको एक ही नाम नजर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे होता है कैंपेन का बजट, ठीक है, जो भी आपने बजट देना है वो सब कुछ आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे होती है पोर्टफोलियो आईडी, इतना ज़्यादा आप इसको यूज जो होता है ना सर्च टर्म्स, वहाँ पे तो आप पोर्टफोलियो से चीज़ें वो कर रहे होते हैं, लेकिन बल्क फाइल में पोर्टफोलियो आईडी इतनी हेल्प नहीं कर रही होती। तो ये जो है कैंपेन की स्टार्ट और एंड डेट होती है। तो मैं मोस्टली क्या करता हूँ, मैं इन तीन कॉलम्स को, और ये अगला जो कॉलम है ना आई, कॉलम आई, ये बताता है कि आपकी कैंपेन मैनुअल है या ऑटो। तो मैं इन तीन को जो है वो हाइड कर देता हूँ, और अगर मुझे बजट से वास्ता शास्ता ना हो तो डिपेंड करता है मैं किस ऑब्जेक्टिव के तहत ऑडिट कर रहा हूँ, तो मैं जो अननेसेसरी कॉलम है उनको मैं हाइड कर देता हूँ ताकि मेरा जो मैक्सिमम डेटा है वो एक सिंगल विंडो के अंदर नजर आए, ठीक है। अच्छा, तो नेक्स्ट है एड ग्रुप्स। अब जैसे मैंने आपको बताया था कि बाज़ औक़ात वेरिएशन के केस में या वैसे भी हमारे मल्टीपल एड ग्रुप्स चल रहे होते हैं, तो यहाँ पे हम एड ग्रुप, हर एड ग्रुप के अपने टारगेट्स होते हैं और उसका अपना जो है वो डाटा होता है, ठीक है, और फिर नेक्स्ट एड ग्रुप का अपना डाटा होता है। तो एक कैंपेन में अगर मल्टीपल एड ग्रुप्स हैं तो बल्क फाइल में भी वो सेपरेट सेपरेट शो होंगे, ठीक है। लेकिन अगर एक एड ग्रुप है, ठीक है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये एक एड ग्रुप है, ठीक है। यहाँ पे अगर एक एड ग्रुप है और उसके आगे मल्टीपल एड्स हैं तो वो आपको ये जो रो है ना यहाँ यहाँ पे फिर आपको दो तीन ऐड नज़र आएंगे, ठीक है। अभी तो आपको एक ऐड नज़र आ रहा है ना, यहाँ पे दो तीन एड्स की रो नज़र आएंगी जितने आपके नंबर ऑफ एड्स होंगे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे आपकी बिड आ गई, ठीक है। अभी यहाँ पे पॉइंट फोर एट जो भी बिड हम वो कैलकुलेट करते हैं, जो आपको बिड नज़र आती है ना टारगेटिंग, वो यहाँ पे शो होती है मैक्स बिड में। अच्छा, कीवर्ड, ये कॉलम अभी मैं इनको वाइड कर देता हूँ। कीवर्ड आर, ये कहता है कि कीवर्ड आर प्रोडक्ट टारगेटिंग, ठीक है। तो अगर यहाँ पे जो कीवर्ड टारगेट हुआ हुआ है तो आपको पता चल जाएगा ये टारगेट हुआ हुआ है, या अगर कोई एसन टारगेट हुआ है, ठीक है, तो वो आपको पता चल जाएगा कि ये एसन टारगेट हुआ है। अच्छा जी, आ, ये आ गई मैच टाइप, ठीक है। जैसे एग्जैक्ट है, फ्रेज है, ब्रॉड है, या फिर नेगेटिव एग्जैक्ट है, नेगेटिव फ्रेज है, कैंपेन नेगेटिव एग्जैक्ट है, campaign negative phrase, these are called match types. तो वो आपको यहाँ पे नज़र आएंगी, ठीक है। तो अ, अभी हम इसको फिल्टर शेल्टर लगा के भी चेक करते हैं। तो यहाँ पे अब ये डिपेंड करते हैं, अगर मैंने एग्जैक्ट को देखना है तो मैं यहाँ पे एग्जैक्ट का फिल्टर लगा लूँगा और जो है आप यूँ समझें कि एग्जैक्ट का डेटा सिर्फ सामने आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये एस के यू है। अगर आपकी जो है डिफरेंट वेरिएशंस, ये उस वक्त काम आता है कि जब आप डिफरेंट वेरिएशंस को एडवर्टाइज कर रहे हो। अब ये ये एक अच्छी चीज़ है कि आप एस के यू का नाम ऐसा रखें कि वो बल्क फाइल में ना पता चल रहा हो, ठीक है। एक्स वाई जी इस तरह रखा होगा ना। अब लेट्स सपोज मैं ब्लैक भी बेच रहा हूँ, पिंक भी बेच रहा हूँ, तो अगर मैं एस के यू भी ऐसा हो ना तो मुझे बल्क फाइल में बहुत आसानी होती है। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि मुझे एक एस के यू को वेरीफाई करने के लिए जो है वो कैंपेन मैनेजर में जाना पड़ता है, जो कि अगर मैं बल्क फाइल से कर रहा हूँ तो I hate to I mean go here and there campaign में, तो वहाँ से मुझे देखना पड़ता है अच्छा ये पिंक वाला है, ये रेड वाला है। तो अगर आप एस के यू ऐसा हो कि आपको बल्क फाइल में जो है वो पता चल रहा हो कि ओके ये एस के यू है, ये बल्क फाइल ना भी हो, ओवरऑल रिपोर्टिंग इधर उधर आपको पता चल रहा होता है एस के यू के नाम से। अच्छा, ये है कैंपेन का स्टेटस, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ से बताता हूँ कि ये रियल टाइम रिफ्लेक्ट कैसे हो रही होती है। अब कैंपेन का स्टेटस ये है कि वो क्या इनेबल है या डिसेबल है। अभी इसका जो स्टेटस है ना, दैट इज कॉल्ड इनेबल्ड, ठीक है। तो बल्क फाइल में कहाँ गई बल्क फाइल हमारी, अभी तो अच्छा यहाँ पे अल्लाह ही खैर करे, इतना सब कुछ तो पास ही है, फिर डाटा क्या होगा। अच्छा तो ये जो है अब ये इनेबल्ड आ रहा है, इसका मतलब है कि जो ये वाली कैंपेन है जो भी है, ये ये सिलिकॉन स्ट्रेचलेट्स, अब इसका नॉमेनक्लेचर अच्छा है, एटलीस्ट एसएसएल लिखा हुआ है ना, इसका मतलब है मैं एसएसएल का वो लगाऊंगा तो मैं वहाँ से अपने काम की कैंपेन्स निकाल लूँगा। अच्छा तो ये कैंपेन इस वक्त चल रही है, तो इसका स्टेटस क्या है, इनेबल्ड। जब कोई कैंपेन जो है वो यहाँ से अगर मैं इसको बंद कर दूँ, ठीक है, अगर मैं आपको यहाँ से अब ये ठीक ये ये आपको बता रहा है ये पॉज्ड है, ठीक है, तो उसमें से जो बल्क फाइल है वो भी उसका स्टेटस बताएगी कि ये कैंपेन क्या है, पॉज है। अब जो कैंपेन पॉज है उसको तो आप वैसे ही फिल्टर आउट कर देना, उसके ऊपर तो टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है, जिसके ऊपर आई मीन कैंपेन ही पॉज है। अच्छा, फिर उसके अंदर आ जाता है कैंप एड कैंपेन के जो बेसिकली आप यूँ समझें कि आगे उसका वो होता है, वो एड ग्रुप होता है, ठीक है। तो अब अब एक उसमें डिफरेंट मल्टीपल एड ग्रुप होते हैं, तो इट इज़ पॉसिबल कि एक कैंपेन तो आपकी चल रही हो, लेकिन उसके अंदर अगर दो एड ग्रुप हैं तो एक एड ग्रुप चल रहा हो दूसरा पॉज हो, ठीक है। तो ये आपने मेक श्योर करना होता है कि आप आई मीन अगर कहीं पे पॉज है तो वहाँ पे चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो इम्पेक्ट नहीं करेगा। और इसी तरह ये है, आप यूँ समझ लें कि उस जो की, जो टारगेट है ना, जो कीवर्ड है, ठीक है, ये या ऐड का स्टेटस है, ये आप समझिए कि उस ऐड का स्टेटस है। तो अगर ऐड पॉज है तो फिर भी उसमें चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन the point here is very important कि इसको आपने इजी नहीं लेना। ये जो तीन कॉलम है ना, इनको जब आप बल्क फाइल से वो कर रहे हो, इसको आपने इजी नहीं लेना। उसकी वजह यह है कि एक पास्ट कैंपेन को आपने फॉर एग्जांपल जब जैसे हम लोग कर रहे होते हैं, हम तो एक जो है वो ऐसे फिल्टर लगाते हैं, अगली 10-20 रोज़ के ऊपर इनेबल्ड का जो है उस तरह स्क्रॉल कर देते हैं। तो उस वक्त जो है वो एहतियात करनी होती है कि अगर आपकी कोई पास कोई कैंपेन इनेबल्ड हो गई तो उसमें अब उस पर भी स्पेंड आने लग जाएगा, तो वो आपका एक एक्स्ट्रा बजट ले जाएगी, और जब तक आपको पता चले तो हो सकता है वो अच्छा खासा आपका नुकसान कर चुकी हो। लेकिन इससे जो ज़्यादा नुकसान हो सकता है वो ये हो सकता है कि आप किसी ऐसी कैंपेन को या किसी ऐसे एड ग्रुप को या किसी ऐसे एड को पॉज कर दें जो कि आप ना करना चाहते हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल मेरा एक मेन कीवर्ड का जो है वो कीवर्ड चल रहा है कहीं पे, फॉर एग्जांपल ये मेरा मेन कीवर्ड है, ठीक है, ये वाला, ऑल्दो इसमें कैंपेन पॉज है, तो अगर मैं इस ये ये जो कॉलम आर के अंदर ये वाला सेल है ना, इसको मैं पॉज कर देता हूँ गलती से, तो मेरा मेन कीवर्ड पॉज हो गया। तो ये जो है अब ये मैंने डैमेज किया है अपनी ppc को, ठीक है। <clears throat> मैंने एक अच्छे जो मेरा एड रैंक बना हुआ था ना, मैंने उसको डैमेज किया है अपनी इस मिस्टेक की वजह से या इस ब्लंडर की वजह से, ठीक है। तो आपने ये मिस्टेक नहीं करनी इन तीन कॉलम में। जब किसी कीवर्ड को, किसी टारगेट को पास करना हो तो आप डबल चेक करें कि ओके ये वो कीवर्ड है जिसको आप पास करें, या अगर आपको अपने ऊपर वो स्टार्ट में ट्रस्ट नहीं है तो आप ये वाला काम आप जो है वो कैंपेन मैनेजर से करें। जिस कीवर्ड को पास करना है उसके ऊपर जाके आप उसको, जिस तरह कैंपेन को पास कर दें, कीवर्ड को पास कर दें, ठीक है। बाकी डेटा एनालिसिस आप करें, ये वाला काम यहाँ से ना करें, लेकिन बाद में जब आपका हाथ बैठ जाए तो आप यहाँ से जो है वो सारे काम कर सकते हैं। अच्छा, उसके अगेंस्ट जो है आई थिंक ये मैं यहाँ से, अच्छा इसमें जो सबसे पहला काम मैं ये करता हूँ ना, बल्क फाइल डाउनलोड करने के बाद मैं एक इंडेक्सिंग टेबल बना लेता हूँ, जिसको मैं आईटी का नाम देता हूँ या इट, आप कुछ भी कह लें। अच्छा, तो इस पे जो है वो आई थिंक मुझे वो इम्प्रेशन को अनचेक कर देता ना तो ज़िंदगी आसान हो जाती। ये ज़ीरो इम्प्रेशन वाली जो है वो कैंपेन्स भी यहाँ पे आ गई हैं, तो चलें अभी हम फिल्टर लगा के उसको जो है वो किक किक आउट कर देंगे। अच्छा, यहाँ से जो है ना ये एक गिनती, जिस तरह एक से लेके एंड तक ना मैं एक इंडेक्सिंग टेबल बना लेता हूँ। इसका मुझे फ़ायदा, काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता है, ख़ासतौर पर अगर मैं कोई मिस्टेक वगैरह करता हूँ। वो ये है कि यहाँ पे अगर आपने काफ़ी ज़्यादा चेंजेस कर लिए ना बल्क फाइल में, अब मसला ये है कि बल्क फाइल में आपने चेंजेस करके फिर अपलोड भी तो करनी है ना, तो अगर आपने फॉर एग्जांपल आपने कोई चेंजेस कर ली हैं काफ़ी ज़्यादा और फिर आपको ख्याल आया कि नहीं नहीं वो कुछ गलत हुआ है, अगर आप उसको दोबारा उस अरेंजमेंट पे लेके जाना चाहते हैं अपनी बल्क फाइल को, या तो आपको फ़िल्टर रिमूव करना होगा या फिर जो है वो कंट्रोल ज़ी करना होगा। कंट्रोल ज़ी करने का मतलब ये है कि सारी जो चेंजेस हैं वो आपको अंडू करनी होगी, ठीक है। लेकिन अगर आपका ये इंडेक्सिंग टेबल है ना, इसका मतलब ये है कि जब भी मैं इसको असेंडिंग ऑर्डर में करूँगा तो मेरी जो बल्क फाइल है वो ओरिजिनल ऑर्डर में आ जाएगी, जिस तरह के वो मैंने डाउनलोड की थी, ठीक है। तो विदाउट डूइंग कंट्रोल जी या अंडू मैं उसको अपनी ओरिजिनल फॉर्म में लेके आ सकता हूँ, ठीक है। अच्छा, अ, अभी मेरा जो है वो मूड तो था इस पे हम further audit point of view से भी वो करते, बट आई थिंक अभी वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो एनी how इसमें जो है <clears throat> आ, हम नेक्स्ट जो के पी आईज़ हैं वो सारा कुछ वो चलें हम अगले लेक्चर में देख लेते हैं। तो फर्दर ये होता है कि चले मैं आपको इस पर फ़िल्टर आउट करके कि लेट्स सपोज मैंने इस पर फ़िल्टर लगा दिया, ठीक है। अब अब ये होता है कि अब मैंने अपने काम का डेटा निकालना होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे तो पाँच छः प्रोडक्ट्स हैं और मैंने ऑडिट करना है सिलिकॉन स्ट्रेच लिड्स का, ठीक है। एक चीज़ तो ये हो गई कि एसएसएल की जो है वो कैंपेन्स मेरे सामने आ गई, ठीक है। दूसरी एक आसानी ये होती है कि अब इसमें भी एसएसएल में भी जिनके ऊपर, जिन कैंपेन्स के ऊपर ये जिस उसमें बिल्कुल इम्प्रेशन नहीं आए, मैं कहता हूँ कि आप भी चले जाएं यहाँ से, ठीक है। तो इम्प्रेशन ज़ीरो वाली सारी कैंपेन्स हमारी चली गई, लेकिन इसमें एक चीज़ एक चीज़ आपने उसको भी अनचेक कर दिया। हो सकता है किसी कीवर्ड में जो है वो किसी कीवर्ड के ऊपर इम्प्रेशन ज़ीरो हो तो वो यहाँ से चला गया होगा, लेकिन जो उसकी कैंपेन है ना वो वहाँ पे रह होगी, मौजूद होगी, ठीक है। तो एनी how जिस पे कोई इम्प्रेशन नहीं आया, इसका मतलब उस पर कोई क्लिक, कोई स्पेंड नहीं आया, तो वो हो सकता है अभी हमारा ऑब्जेक्टिव ना हो। लेकिन अगर आप उन कीवर्ड्स को देखना चाहते हैं जिन पे हो सकता है इम्प्रेशन नहीं आ रहा है बिड लो होने की वजह से, तो फिर आप इसको अनचेक नहीं करेंगे। अच्छा, तो यहाँ पे जो है ना आपके पास इन कैंपेन्स के अगेंस्ट डाटा आ गया कि इनके इस कैंपेन पे इम्प्रेशन क्या है, प्लेसमेंट पे इम्प्रेशंस क्या हैं, क्लिक्स क्या हैं, spend, order, total units, everything, ठीक है। अच्छा, इसमें फर्दर जो आप एक काम ये कर सकते हैं कि फॉर एग्जांपल आपने देखना है कि <clears throat> फॉर एग्जांपल आपने सिर्फ कीवर्ड्स देखने हैं, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, बाकी रिकॉर्ड टाइप के अंदर सबको अनचेक कर देंगे, सिर्फ कीवर्ड्स को सिलेक्ट करेंगे। तो ये हैं वो आपके, वो कहाँ हमारे पास जो है वो तीन चार हज़ार रोज़ थी, तो ये जो है वो सात आठ दस कोई सेल ड्राइवर हैं जहाँ से मेनली सेल्स आ रही हैं। तो ये इनकी जो है ना वो जो औकात है वो एक सिंगल विंडो में आ गई है कि ये इनकी जो है वो परफॉर्मेंस है, ठीक है। तो यहाँ पे अब इसमें चीज़ों को कैसे एनालाइज करते हैं वो हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे। अच्छा, तो यहाँ से जो है वो कीवर्ड का आ गया। अब यहाँ पे जो है वो कीवर्ड सिर्फ चल एग्जैक्ट में रहे हैं, अदरवाइज आप क्या कर सकते हैं, आप एग्जैक्ट वालों को सिलेक्ट कर सकते हैं, फ्रेज वालों को मैच टाइप सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर इसके अलावा जो ब्रॉड में चल रहे होते हैं उनको आप सिलेक्ट या अनसेलेक्ट कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन दी ऑब्जेक्टिव. और इसके अलावा अब कीवर्ड लेट्स सपोज आपका हो गया, अब आप प्रोडक्ट टारगेटिंग को वो करना चाहते हैं तो ये प्रोडक्ट टारगेटिंग आ गई, ठीक है। तो इनकी भी औकात आपके सामने आ गई कि इनके ऊपर क्या परफॉर्मेंस है इन टारगेट्स की, ठीक है। अब मैं आपको बात बता रहा था ना क्वांटिटेटिव वर्सेस क्वालिटेटिव, ये विंडो जो होती है ना, ये विंडो ये ये this is about quantitative analysis, but checking the keyword, इसके ऊपर एसन कौन सा रन हो रहा है, जिस एसन के अगेंस्ट ये परफॉर्मेंस है, उसने अगर परफॉर्मेंस पुअर रही है तो क्या उसने कुछ डील तो नहीं लगाई, वो जाके मार्केट से क्रॉस चेक करना, that is called qualitative analysis, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ से हम इसको अनसेलेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे अभी मैच टाइप में ये आप देख रहे हैं, <clears throat> चलें यहाँ पे अभी कोई नेगेटिव टारगेटिंग नहीं हुई, अदरवाइज यहाँ से नेगेटिव एग्जैक्ट और वो भी आ रहे होते। तो अभी ऐसा है कि आज का सेशन जो है वो यहीं पे स्टॉप करते हैं। वैसे तो ये सेशन ऐसा था, ये मेरा फेवरेट सेशन होता है, मतलब ऑडिट के ऊपर, और ये इसको मैं दो तीन तीन घंटे भी ले जाता आज, ठीक है, और मैं इसको ख़त्म करता, लेकिन अभी जो है वो अभी मेरा गला जो है वो जवाब दे गया। तो जो एक Bulk File Management या बेसिक बल्क फाइल का जो वो है ना चीज़ें कैसे, वो देख लिए। इसको फर्दर इसको ऑडिट पॉइंट ऑफ व्यू से हम इंशाल्लाह जो है वो नेक्स्ट लेक्चर में, और उसके बाद सर्च टर्म रिपोर्ट का ऑडिट, ठीक है। अच्छा, sir I have some question. Ji ji question लेते हैं दो मिनट। अच्छा, दूसरी चीज़ ये होती है कि अगर आपने ना क्वेश्चन कैंपेन क्रिएट करनी, आल्दो कि मैं आपको रिकमेंड तो नहीं करता कि आप कैंपेन क्रिएट करें, लेकिन चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अ, उसमें यह है कि फॉर एग्जांपल अब मैंने ना कुछ न्यू कैंपेन क्रिएट करनी है and I am too lazy to go to log, मतलब जब आपके पास इतने ज़्यादा अकाउंट्स होते हैं, आप वो कोई एनी डेस्क है, किसी का जो है वो आ, आपके पास वीपीएस है, किसी के चाइल्ड एक्सेस है, तो पता ही नहीं है कि कौन सा अकाउंट, तो उस वक्त जो है ना वो एक अकाउंट पे जाके चीज़ें करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो आप सिंपली ये कर सकते हैं, अगर आपने न्यू कैंपेन क्रिएट करनी है तो आप एक बनी बनाई जो कैंपेन है उसको आप कॉपी पेस्ट कर दें, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं आ, इसमें प्रोडक्ट टारगेटिंग न्यू, अगर मैंने प्रोडक्ट टारगेटिंग की न्यू कैंपेन बनानी है ना, तो मैं प्रोडक्ट टारगेटिंग की किसी कैंपेन को कॉपी कर लूँगा, और अगर मैंने किसी कीवर्ड की कैंपेन को न्यू जनरेट करनी है तो मैं कीवर्ड की कीवर्ड उसको जो है कैंपेन को कॉपी कर दूँ। अब होगा क्या, जहाँ पे ये कैंपेन्स ख़त्म हो रही होंगी ना, मैं उसमें यहाँ पे आके इसको पेस्ट कर दूंगा। आई थिंक इसमें फिल्टर लगे हुए हैं, ओके नहीं, असल में हमने ये डेटा भी तो किया हुआ है ना। Okay, let me put it here. Copy हुआ था डेटा।
अच्छा, तो अब चूंकि आप न्यू कैंपेन क्रिएट कर रहे हैं तो उसकी जो रिकॉर्ड आईडी और वो सब कुछ होगा ना, वो आपने पिछले वाली की नहीं रखनी, ये चीज़ आपने डिलीट कर देनी है, ठीक है। ये जब कैंपेन क्रिएट होगी तो अमेज़न खुद ब खुद इसको कोई ना कोई वैल्यू असाइन कर देगा, ठीक है। तो वो अगर आप पिछली की ना तो फिर आपने अमेज़न ने आपको यहाँ पे एरर दे देना कि भाई इस नाम की कैंपेन तो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है। और ये ये भी आपने डिलीट कर देना, ये भी अमेज़न खुद वो करेगा। अच्छा, बाकी इस सीक्वेंस को आपने डिस्टर्ब नहीं करना, ये अमेज़न इसको एज इट इज़ लेता है, ठीक है। अच्छा, अब कैंपेन में जो है वो इसमें कोई भी जो है S S L X Y Z बना रहा हूँ, ठीक है। तो तो मैं इसका कैंपेन का नाम मैंने अपनी मर्ज़ी से रख दिया, बजट जो भी देना है मैंने जो कैलकुलेट किया हुआ है वो मैं इसको दे दूंगा। अब ये targeting expression as it is आएगा, ठीक है। यहाँ पे अच्छा, यहाँ पे आई थिंक वो टारगेट हो रही है, कैटेगरी टारगेट हो रही है ना, तो अदरवाइज जो है ना ये जैसे यहाँ पे ये एसन ये कीवर्ड आप प्रोडक्ट टारगेटिंग, ठीक है, इस उसमें अच्छा एक ये भी है ना, हमने कुछ कॉलम्स ऊपर हाइड किए हुए थे तो वो अभी हाइड होके आ रहे हैं। एनी how, तो करना क्या है कि आपने लेट्स सपोज जो न्यू एसन आपने टारगेट करना है तो उसको जो है अब ये एस के यू आ रहा है, ठीक है, ये आपका एस के यू है, तो उसको आप टारगेट कर देंगे। ये कॉलम्स जो है ना हमसे कुछ आगे पीछे हुए हैं क्योंकि ऊपर हाइड हुए हुए हैं कॉलम्स, तो उस वजह से। तो नीचे ये है कि आपने इन सारी कैंपेन के स्टेटस, एड ग्रुप स्टेटस, इस सबको आपने क्या कर देना है, इनेबल्ड कर देना है, ठीक है। और इसको आपने कर देना है, ये इम्प्रेशन से लेके अक्रॉस तक आपने इसको कर देना है, मतलब डिलीट कर देना है, ये अमेज़न खुद इसको। और प्लेसमेंट जो आपने रखनी है, जो अब वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में दोबारा बताऊंगा कि जो कैलकुलेट हम कर रहे होते हैं, तो वो प्लेसमेंट आप उस तरह रख सकते हैं। पीडीपी के ऊपर बिडिंग स्ट्रेटजी चेंज करनी है आप यहीं से कर सकते हैं, ठीक है। इसको फिक्स करना है यहाँ से फिक्स कर दें, तो आपकी एक कैंपेन बल्क फाइल से क्रिएट हो गई और आप जो है ना इसको बल्क ऑपरेशन में वो करेंगे तो अगर आपने कोई मिस्टेक नहीं की तो वो सक्सेसफुली जो है अपलोड हो जाएगी, ठीक है। तो ये ख़ासतौर पे जब हम मल्टी न्यू कैंपेन्स जनरेट कर रहे होते हैं और मल्टीपल अकाउंट्स में, तो आप यहीं से वो कर सकते हैं। लेकिन अगर आप स्टार्ट में कॉन्फिडेंट नहीं है तो आप बेशक ये ना करें, आप डेटा एनालिसिस के लिए इसको यूज़ करें, बाद में आप इसको जो है नेगेटिव टारगेटिंग, नेगेटिव टारगेटिंग भी यहीं से हो जा यहीं से हो जाती है, ठीक है।
अभी जो है वो मैच टाइप नेगेटिव आ नहीं रहा। आपने जस्ट उसको उस जिस तरह हमने इस कैंपेन को कॉपी किया है ना, उस जिस कैंपेन में आपने नेगेटिव करना है ना, तो जो जहाँ पे ऑलरेडी नेगेटिव की सर्च टर्म्स आ रही होती है ना, उसके नीचे आपने जाके अपनी जिन सर्च टर्म्स को आपने नेगेटिव करना है वो वाली कॉपी पेस्ट करते हैं और वो हो जाता है। अभी हो सकता है आपको थोड़ा सा वो यहाँ पे मौजूद नहीं है तो ज़ुबानी कलामी आपको थोड़ा मुश्किल लग रहा हो, बट इट्स वेरी ईजी, ठीक है। तो आप उसको यहीं से कर सकते हैं। तो तकरीबन जो है आपकी कैंपेन क्रिएशन, उसको पास करना, सब कुछ करना, वो आपका बल्क फाइल से हो जाता है। तो ठीक है, इसके रिलेटेड आपका कोई अगर क्वेश्चन है तो आप ज़रूर पूछे, अगर किसी और चीज़ के मुतल्लिक है तो वो नेक्स्ट।
सर
जी जी।
सर मेरा ये क्वेश्चन है सर, कुछ तीन चार क्वेश्चंस हैं, पूछ पूछता हूँ आपसे सर। सर पहला क्वेश्चन ये है सर, फॉर एग्जांपल अब मेरी कैंप मेन कैंपेन का जो नेम है वो फॉर एग्जांपल बैट हो गया, ठीक है।
हम्म।
तो मतलब अब मेरी जो बाकी एड ग्रुप्स का नेम है वो बाकी कैंपेन्स का भी मैंने बस exact exact one exact two लिखा हुआ है सर, तो मतलब ऑडिट करते वक्त मुझे कोई इशू तो नहीं होगा ना, या होगा?
हम्म। बल्क फाइल से अगर आपने मतलब अपनी कैंपेन का नाम एग्जैक्ट एग्जैक्ट ऐसे रखा हुआ है।
नहीं, कैंपेन मेन जो कैंपेन का नेम होता है ना सर, वो वो डिफरेंट है, ठीक है, वो मैंने डिफरेंट रखा हुआ है प्रॉपर तरीके के साथ नॉमेनक्लेचर का, लेकिन जो एड ग्रुप्स के नेम है ना वो मैंने मतलब सब कैंपेन्स में इसी तरह एग्जैक्ट या फ्रेज इस तरह लिखे हुए हैं,
हम्म। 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 नहीं, उसका आपको मसला नहीं होगा, वो कोई बात।
उसका मसला नहीं होगा, ठीक हो गया सर।
जी जी।
दूसरा ये क्वेश्चन था सर, ये अभी आपने जो कैंपेन बनाने की बात की ना सर, तो ये मैंने आपसे पूछा ना सर, जैसे हम वहाँ से बनाते हैं तो वहाँ पे हमें अमेज़न बिड्स भी दिखा रहा होता है, सजेस्टेड बिड्स और वो सब दिखा रहे होते हैं सर, तो जब हम बल्क फाइल से बनाते हैं तो उन सब का क्या करते हैं हम?
हम्म। अगर आपने, अगर आपके लिए वो, अगर आपने देखना तो आप कैंपेन मैनेजर से आइडिया ले लें सजेस्टेड बिड, ठीक है, जाके आप मैनुअल चेक कर लें कीवर्ड्स के ऊपर। तो लेकिन ये है कि मोस्टली तो हमारी बिड कैलकुलेटेड होती हैं। फॉर एग्जांपल जब हम सर्च टर्म रिपोर्ट ऑडिट करते हैं और वहाँ से जो सर्च टर्म निकलती है तो वहाँ पे ऑलरेडी हमें पता होता है कि हमने इसको किस पे वो करना होता है। तो मुझे इससे कोई इंटरेस्ट नहीं है कि अमेज़न क्या सजेस्ट कर रहा है, मुझे ये पता है कि मैंने इसको इस बिड और इस प्लेसमेंट पे टारगेट करना है, तो वो मुझे ऑलरेडी पता होता है। तो वो हम कैंपेन मैनेजर में जाए बगैर ही उसको जो है वो बना देते हैं।
ठीक सर। और सर अगर मैंने किसी कैंपेन को पॉज करना है तो सिंपली ये एनेबल की जगह पॉज लिख दूंगा, पॉज हो जाएगी।
जी जी, ये आप इसको अच्छा, सिर्फ आपने ये ये कैंपेन का जितना भी जहाँ तक कैंपेन चल रही है ना वहाँ पे आप इसको पास कर देंगे। मैं आपको बताता हूँ, अब ये पास आ गया, ये जो है पास्ट। अब इसको मैं यहाँ से ड्रैग कर लूँगा, तो ये मेरी जो है वो एक कैंपेन यहाँ से पास हो गई। ये आप देखें यहाँ से कैंपेन स्टार्ट हुई थी, ये पास और ये प्रोडक्ट टारगेटिंग, प्रोडक्ट टारगेटिंग।
यस सर।
अच्छा, अब मैंने गलती पता क्या की है, ये देखें अब अगली जो कैंपेन है वो भी पास हुई है, ठीक है, तो उसको मैं दोबारा से इनेबल्ड कर दूंगा, ठीक है। तो ये जो ऊपर वाली कैंपेन है वो ऑटो, वो मेरी पास हुई है, लेकिन मैं इसको कंट्रोल जी कर दूंगा।
ठीक सर। सर मतलब आपकी बात भी मतलब जब ज़्यादा एसक्यूज हो तो मतलब फिर बल्क फाइल यूज करनी चाहिए।
हाँ, ज़्यादा एसकेयू तो जब ज़्यादा कैंपेन्स हो ना,
कैंपेन्स वही सर, एसक्यूज की कैंपेन्स।
हाँ, जो अप्रोच मैंने आपको बताई है, फॉर एग्जांपल आप जब ppc लॉन्च करते हैं, जो रैंकिंग की अप्रोच मैंने बताई है उसके लिहाज से तो आपकी इतनी ज़्यादा कैंपेन्स बन जाती हैं कि अगर आपके पास एक दो अकाउंट्स में हो तो अगर आपने उसमें चेंजेस करनी हो तो आप आ, खेलते रहेंगे, शाम तक खेलते रहेंगे, कभी इधर टैब ओपन कर रहे हैं, कभी उधर कर रहे हैं। तो वो बल्क फाइल में तो सब कुछ आपके जो है वो एक ही स्क्रीन में सारा डेटा होता है।
ठीक सर, ठीक हो गया sir, thank you sir.
Okay ji, welcome जी। किसी का कोई क्वेश्चन? कोई क्वेश्चन नहीं है तो हम इसको एंड कर देते हैं। ऑल क्लियर ओके जी, okay, thank you so much. चलें हम इसको जो है वो एंड करते हैं और नेक्स्ट सेशन में हम इंशाल्लाह फिर इसको फर्दर इसको कंटिन्यू कर लेंगे, ठीक है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।
Thank you. अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।